नमस्कार विद्याथी मित्रो आजे आपड़े सर्वेइंग सब्जेक्ट नी अंदर आपड़े युनिट नंबर फोर छे अड़लेके लेवलिंग ते युनिट नी अंदर टेलिसकोप अने टेंपररी एक्जेस्मेंट ओफ लेवल वीशे वाद करवाना छी ये अथम अपड़े वाद करिये टेलिसकोप वीशे तो टेलिसकोप छे ए खासकरी ने अलग अलग प्रकार ना सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट नी अंदर येन उप्जेक्ट होई येनी क्लियर इमेज मेड़ा हुआ माटे थाई चे जेथी करिने आपड़े सामे रहेला जे स्टाफ होई बराबर एना उपर रिडिंग छे ये आपड़े बराबर लई शक्किया तो आवाद थे टेलिसकोप छे एने बे भागनी इंदर बेचुवा मावे छे एक्स्टर्नल फोकसिंग टेलिसकोप औने बिजु वाद करिये तो इंटर्नल फोकसिंग टेलिसकोप बाहिय ना बियान टेलिसकोप औने अंतरिक ना बियान टेलिसकोप टेलिसकोप ना ब्रे प्रकार छे सब प्रतम बात करी आपड़े External Focusing Telescope नी फिगर माद में जह जो हो छो एचे External Focusing Telescope External Focusing Telescope छे एनी जे बोडी होई ए बे ट्यूब नी बनेली होई छे ब्रेबर एक ट्यूब होई छे एनी अंदर बिजी ट्यूब छे यह सरकी सके एवी रचना छे एनी अंदर करेली होई छे आ ट्यूब नी अंदर बार करवा माटे एनी अंदर रेक औने पिनियन नी अरेजमेंट छे एक करेली होई औने शाथे एक Focusing Screw जडेलो होई तो Focusing Screw नी वडे आपड़े एक ट्यूब नी अंदर बिजी ट्यूब छे एने अंदर बार सरकावी शक्किये तमें फिगर माँ जोता हास होते आपड़े एक्स्टरन फोकसिंग टेलिसकोप नी बोड़ी छे एना एक एंड उपर आईपीस जडेलो होई छे जहारे बिजा छेडा उपर अबजेक्ट ग्लास जडेलो होई छे आईपीस छे एनी नजीक डायाफ्राम छे एने जोडेलो होई छे ब्राबर तो आरिते एक्स्टरन फोकसिंग ना जे में पार्टस नी आपड़े जो वाद करिये तो एना माटे छे अबजेक्टिव ग्लास त्यार बाद आक पासे वोई आईपीस तेनी आगर थोड़ो कोई छे डायाफ्राम आजे तम्हे जो हो छेई रेकेन पिनियन ररजमेंट छे आचेई फोकसिंग स्कुरू छे आप फोकसिंग स्कुरू नी मुदत थी आपड़े आजे रेकरने पिनि टेलिस्कोप ये पेले आपड़े एक्स्टरनल फोकसिंग टेलिस्कोप छे एना फाइदा और गेर फाइदा नी चर्चा गरी लाईए तो एक्स्टरनल फोकसिंग ना एडवंट इद नी बाद करी ए फाइदा नी तो सोव प्रथम के इंटरनल फोकसिंग स्टरी एक्स्टर अंदर बार निकडी शके छे एटले गंदर ना जे भागो छे एने सहीलाई थे आपड़े क्लीन अने रिपेर करी शक्किये त्यार बाद भी जो मुदो के एक्स्टनल फोकोसिंग नी अंदर कोई वधारानो लेंस प्रोवाइड करेलो तो नथी एटले एने लिदे एनी अंद इमेज नी जे तिवरता होई ब्राबर जे ब्राइटनेस हो एनी अंदर कोई प्रकार नो खटाडो जोवा मड़तु नथी आपड़े एकदम स्पर्स्ट इमेज ने चोही शक्किये त्यार बाद एना डिसेडवांटेज नी बाद करिये एक्स्टनल फोकोसिंग टेलिसकोप तो एक्स्टनल फोकोसिंग टेलिसकोप नी अंदर गेर फाइदानी बाद करिये तो एनी जे लेंथ होई ये इन्टनल फोकोसिंग टेलिसकोप करता वधारे होई ब्राबर आया ट्यूब छे अंदरबार सरकी सके छे एटला आमाट एक्स्टनल फोकोसिंग टेलिसकोप नी ये लेंथ होई ए इंटरनेंट फोकसिंट टेलिस्कोप नी समखामणी मा वधारे होई ब्राबर लंबाई छे वधारे होई त्यार बाद जे ट्यूब छे ना आपने ख्याल छे अंदरबार गरी शक्ये ये लिदे जे बारना वात्तावनना संपर्ग मा जे ट्यूब आवे छे एना उपर डस्ट, डर्ट अने मोईस्चर छे असर जोवा मडशे ब्राबर त्यार बाद त्री जूब के वारमवार आ ट्यूब छे ये अंदर बार एक बिजानी उपर सरक्ती होवा थे ये अंदर वीयरिंग छे गर्षन छे वधारे जूब आमड़े तो आवात्ते एक्स्टरनल फोकोसिंग ना डिसेडवांटेद नी सव प्रथम अपड़े गिदू एना फाइदानी फाइदानी अंदर चे ये आपना ब्येवस्तु याद राखवानी छे के एक्स्टरनल फोकोसिंग टेलिसकोप ना अंदर ना भागो छाई साईले थी साप करी शक्किये और रिपेर करी शक्किये जहारे एक्स्टरनल फोकोसिंग नो बिजो फाइदो तो के एंदर कोई वधारनो लेंस छे ए प्रोवाइड करेलो नो होवा थी इमेज नी जे ब्रिल्यान्सी छे एने कोईपन प्रकार नी असर थती नथी ओची थती नथी त्यार बाद आपडे गेर फाइदानी वाद केई री एक्स्टरनल फोकोसिंग टेलिसकोप नी जे लंबाई होई एंटरनल फोकोसिंग टेलिसकोप करता वधारे होई अवे जे ट्यूप छे बारना वाद तावन अंदर आउसे त्यार बाद वारमबर एक्ट्यूप बिजीटी उपर सरकवाथी आनी अंदर गरसण छे वधारे जोवा अमडे तो आवाद थाई एक्स्टरनल फोकोसिंग टेलिसकोप नी अवे आगड आपड़े बाद करिए इंटर्नल फोकोसिंग टेलिसकोप आंत्रिक नाभिजान टेलिसकोप तो इंटर्नल फोकोसिंग टेलिसकोप छे एनी अंदर एक छेड़े ओबजेक्टी होई एनी अंदर पन एक छेड़ाई पीस होई परन्तु ते बे छे एक बी जाने फिक्स्ट अंतर हे राखेला होई एने अपड़े हलन चलन करावता नथी फोकसिंग करवा माटे एक वधारानो लेंस छे ए डायाफ्राम नी औन अबजेक्टिवन नी वच में राखवा मावे छे बलाबन आतमे जोहो छो आएक वधारानो लेंस छे के जे डायाफ्राम ती थोड़ा गंतर अन अबजेक्टिवनी डायाफ्राम नी वचे एक वधारानो लेंस राखवा मावे छे फोकसिंग माटे एने पछी फोकसिंग स्कुरू साथे जड़ेलो होई तो कोईपण वस्तुनी क्लियर इमेज जोहा माटे आ फोकसिंग स्कुरूनी मदित थी आपड़ आजे वधारानो लेंस छे न आगर पाछवड करी शक्किये औने जेते वस्तुनी उस पष्ट आजे इंटर्नल फोकसिंग टेलिसकोप माँ गवधारनो लेंस छे प्रोवाइड करेलो होई चे मोडन प्रकार ना सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट छे एनी अंदर आजे इंटर्नल फोकसिंग टेलिसकोप छे नो यूस थाई छे अवे अपड़े बात करिये ना फाइदा आने गेर फाइदानी तो सो प्रथम फाइदाज होई पेलू के इंटर्नल फोकसिंग टेलिसकोप नी जे लंबाई ओची ओई छे गंपेर टू एस्टर्नल फोकसिंग टेलिसकोप ना ट्यूब छे ए फिक्स आईपीस अन अबजेक्टी नो अंतर फिक्स छे अंदर नो जे लेंस छे अंदर ने बार गत्ती करे छे ब्राब एटला लिधे यानी लंबाई ओची ओई छे ब्राबर बीजू के अहीं ट्यूब छे ए अंदर बार थती नती एटले के चेहे टेलिसकोप ना भागो छे बार ना वातारोण ने एक्सपोस थता नती एटले के एनी उपर परणों के जोटतू नती त्यार बात्री जो मुदो जे लाइन ओफ कोलिम ने संचे बराबर एट फोकसिंग ने लिधे येने काई असर थती नती कांके लाइन ओफ कोलिम ने ख्याल छे के दायाफ्राम अने अपने जे अबजेक्टिव छे ने प्रकासिये गिंदर ने जे अबजेक्टिव ने अस्थान फिक्स होता नती इतला माटे निया लाइन ओप कोलिम ने फोकसिंग ने लिधे थोड़ीक असर जोवा मर्से जे अबजे इंटर्नल फोकसिंग में ये उथातू नती त्यार बाद छे खसार हो थो तो दो एक्टर्नल फोकसिंग ने टेलिस चे ब्राबर ए अपने इंटर्नल फोकसिंग टेलिसकोप नो यूस करवा मावे छे ता फाइदा अफे गेर फाइदा नी वाद करिये सव प्रतम तो इंटर्नल फोकसिंग टेलिसकोप नी अंदर वधारानो जे लेंस चे उप्योग करवा मावे छे अटले के चे इमेज जे ह से नियंदर थोड़ोग आपणने खटाड़ो चोगा मुडशे ब्राबर बीजु के अंत्रिक ना भिया ने लेके इंटरनल फोकोसीन टेलिस्कोप छे एना अंदर ना जे भागो छे एना सहीलाई थी आपड़े कलीन के रिपेर करी शकता नथी तो आ बाथ इंटरनल फोकोसीन टेलिसकोप ना गेर फाइदा नी सव उप्रत हमबड़े रिपीट करी ये तो फाइदा इंदर आपड़े गिदू के इंटरनल फोकोसीन टेलिसकोप नी लंबाई छे ए ओची होई छे बीजु के इंटरनल फोकोसीन टेलिसकोप ना जे भागो हो ये बारना वातावणना सं जोवा मढती नथी त्यार बाद इंटरनल फोकोसीन टेलिसकोप मा कसारोपन ओचो हाई छे ब्राबर मोडन प्रकार ने जे टेलिसकोप वो है एनी अंदर इंटरनल फोकोसीन टेलिसकोप ने वापरवा मा आवे छे त्यार बाद वाद करिये गेर फाइदा नी तो के इंटर अपने थोड़िक वधार आपने तक लिप पड़े छेए सहीलाई थी एकसेसिबल ओता नथी तो आवाद थे एक्स्टरनल और इंटरनल फोकसिंग टेलिसकोप नी तो आ उपर थी आथी एरी उपर थी एक्जाम मा आपने जे टेलिसकोप ना भी प्रकार हो छे एक्स्टरनल फ comparison between external and internal focusing telescope तो सब प्रथम आपड़े बात करी internal focusing telescope नी तो आपने ख्याल चेक internal focusing telescope वोई नी अंदर length of telescope is comparatively less internal focusing telescope नी ये लंबाई होई external focusing telescope नी comparison मा उची होई चैरे external focusing telescope नी अंदर length of telescope is more compared to internal focusing telescope काणके अपने ख्याल चेक external focusing telescope मा अंदर बार जे बेटी उप छे अंदर बार गत्ती करें चेटलेके नी लंबाई चेए वधारे होई छे तेर बाद बिजा मुदानी वद करीए internal focusing telescope मा तो object glass and eyepiece are fixed अंतरिक नाभियान अटलेके internal focusing telescope मा object glass and eyepiece ना जे स्थान होई ए fixed होई छे एनि अंदर focusing माटे वधारानों लेंस प्रोवाइड करेलो होई चार external focusing telescope मा objective glass and eyepiece are movable येटलेके बाहियान अभियान टेलिसकोप नी अंदर object glass and eyepiece चे बने movable होई काणके एनि अंदर focusing माटे object glass and eyepiece ना स्थान चे बदलवामा आवे एनि अंदर कोई वधारानों लेंस प्रोवाइड करवामा उतो न थी तेर बद वात करी internal focusing telescope नी अंदर के internal focusing telescope नी अंदर जे आंतरिक भागो चे बारना वात्त अनना संपर्ग मा आवता न थी अटलेके ए free from dust on a dart way जे रे external focusing telescope नी अंदर इना जे भागो ये बारना वात्त अनना संपर्ग मा आवे अटलेके नी उपर dirt, dust अने moisture नी असर छे जोवा मर से तेर बाद चोथो मुदो brilliancy of image reduce ब्राबर internal focusing telescope नी अंदर वधारानों लेंस प्रोवाइड करवा थी जे इमेर नी brilliancy असे ये नी अंदर कटाडो जोवा मर से जे रे external focusing telescope नी अंदर कोई वधारानों लेंस प्रोवाइड करवा मा आवतो न थी, no extra internal lens provided so the brilliancy of image does not reduce अटलेके वधारानों लेंस प्रोवाइड करेला नो होवा थी external focusing telescope नी अंदर जे इमेर नी brilliancy हो ये नी अंदर घटाडो थतो न थी त्यार बात कई जग्या यूज थाई ना विशे लखिये तो internal focusing telescope नी अंदर तोके it is used in modern telescope जे आधुनिक प्रकारना जे टेलिसकोप छे ये नी अंदर internal focusing telescope नो यूज थाई छे जयार external focusing telescope तोके it is used in ordinary telescope जे ओडिनरी telescope जे नी अंदर आपड़े external focusing telescope नो यूज करिये छिए तो आवाद थाई comparison between internal focusing telescope and external focusing telescope अगर अवे आपड़े बात करिये parts of telescope वीशे तो telescope छे खास करियने objective, eyepiece, diaform, bubble tube अने focusing device छे एनी पर चड़ेला होई छे तो सोब्रथम बात करिया आपड़े ओबजेक्टिव नी ख्याल चे कि आपड़ु जे अबजेक्टिव नी रचना चे ए सिंपल लेंस जे वी वोती नती येनू कारण चे के जो आपड़े ओबजेक्टिव नी अंदर सिंपल लेंस नो जो उप्योग करिये तो टेलिसकोप नी अंदर अलग-अलग प्रकार नी ओप्टिकल डिफेक्ट्स जोवा मड़ से जेमके एक्रोमेटिक एब्रियेशन पची अन्वोंटेड कलर्स तो तेने लिदे ओबजेक्टिव नी जे रचना चे एनी अंदर साधा प्रकार ना लेंस नो उप्योग करवा मावतो नथी तो आँ डिफेक्ट जे छे न था एटला माटे ओबजेक्टिव लेंस छे एक करता वधारे लेंस नो छे बनेलो होई पच ये ओबजेक्टिव होई के आईपीस होई बने नी अंदर एक करता वधारे सिंपल लेंस छे ए जोडी अने एने ओबजेक्टिव अथो आईपीस छ तो जे फॉं्ट ग्रास होई ये ह्ब्बल कॉन्वेक्स लेंस होई के ॥ जे ब्यो बिज कारणी ओप्टिकल डिफेक्स छे ए जोहा मड़े नहीं तो आप बनने लेंज बेगा था यहने उब्जेक्टिव ग्लास छे बना उसे त्यार बाद वाद करी आपड़ आईपीस नी ब्राबर तो आईपीस छे जे मोस्ट कोमनली यूज चरवेइन टेलिसकोप छे एनी अंदर रहमस्टन आईपीस छे एनो प्रक यूज करवा माँ आवे छे ब्राबर ए प्लैनो कॉनगवेक लेंज छे एना बनेला होई छे ब्राबर एने नोन इरेक्टिंग आईपीस तरिखे अथवा तो पोजीटिव तरिखे पन ओडखवा माँ आवे छे एनी अंदर इन्वर्टे जे लेंज छे न वंतर 2 by 3 into f जेटलू वही छड़लेगेना फोकल लेंद ना बे तुतियां उस जेटलू बे लेंज फचे न वंतर छे राखवा माँ आवे छे आछे इनोन इरेक्टिंग टाइप आईपीस छे ब्राबर तो अउन नह था एटले एना इन्वर्टेड इमेज लेंज छे नी वच्चे वधराना बे एक्स्ट्रा लेंज चे पुर्वाइड करवा मावे छे जेने केवा मावे छे इरेक्टिंग आईपीस ब्राबर पण एने लिदे जे इमेज नी जे ब्रिलियन सी हो एनी अंदर खटाडो जोवा मावे छे ब्राबर ता बात थे आईप फार्म नी एड़ले के बीमपट तो बीमपट छे अपनी ख्याल छे आई प्रिष्टी थोड़ा दूर अंतर बीमपट छे एनी अंदर आखवा मावे छे बीमपट ने कही रीते बनावा माटे एक मेटल नी जे रींग होई एने टेलिसकोप नी साथे चार केफटन नी अंदर आपड़े डायाफ्राम ने टेच करिए आजे छे चार ए केफटन हेड़ेट स्क्रू छे बडाबर आजे छे अंदर ए क्रोस हेर छे बीमपट नाड़ातार जेन आपड़ा कही छी ये लग रन आजे छे इडायाफ्राम नी रींग है जेना अंदर नहें जे क्रोशहर ओ एए खासकरी कोकन माथी बनावामा आवे अथवा तो very fine platinum ना वायर छे युणी अंदर थिये बनावामा आवे बराबर तो जेन से क्रोशहर ने रचना अलग अलग वे अलगलग रचना छे फिगर नी अंदर आवेली है छे आवेल इंस्टूमेंट नी अंदर आ रिदनी रचना छे यह जोवा मड़े छे तो आवात था डायाफ्राम नी बीमपट न अडातार तो आछे यहता यहता parts of telescope आपड़े वात करिए temporary adjustment of level तो पेला तो temporary adjustment लगे हमा अंगामी समायोजन केने केवामावे तो के कोईपन level होई अटले के धार्यों के अपड़े डंपी level वड़े कोईपन फील्ड उपर जाहिए त्याः आपडैं दर्यक वक्ते जेते श्टेसन वपर आपड़े गोठवी ये लेवल ने टले आपड़ेनू टेमपररी एक्जेस्मेटलेके हुंगामी समय उजन करवुउ पड़े दरेक वक्ते डंपी लेवल नी वदे रीडिंग लेती वक्ते जे स्टेसन उपर आपड़े डंपी लेवल ने गोठवी ये दरेक स्टेसन उपर आपड़े एनू अंगा मी समय जनलेके टेंपररी एक्जेस्मेन चे करवू पड़े टेंपरेरी एक्जेस्मेंट छे लेवल नू एने तोन भाग ने अंदर डिवाइट गई राछे एक तो सेटिंग अप त्यार बाद लेवलिंग अप अने त्यार बाद फोकसिंग बराबर तो एक पच्छी एक दरेक ओपरेशन विशे आपड़े वाद करशू सव प्रथाम अपड़े वाद करिये शेटिंग अपनी तो फिगर नी अंदर जोता तमने थड़ो ख्याल आईवो होसे कोईपन स्टेशन उपर जे ट्रेपोड अन इंस्ट्रूमेण ने जे गोठवानी करिया चे एन आपड़े कईये शेटिंग तो सेटिंग अंपनी अंदर कईया कईया ओपरेशन फोलो करवाम आवे चे एना विशे बाद करिये तो के सव प्रथम तो जेते स्टेशन होई एनी उपर ट्रीपोड छे एने गोठवाम आवे चे ब्राबर एना जे दरेक लेक छे ब्राबर खोली अने एने जे ग्राउंड वेनी अंदर प्रेश करवाम आवे चे त्यार बाद जे डंपी लेवल के कोईपन प्रकार नू लेवल होई एने ट्रीपोड उपर छे ए फिक्स करवाम आवे चे ब्राबर त्यारे आपड़े जे गोठवता होई ट्रीपोड उपर जे आपड़ा डंपी लेवल ने त्यारे एक वस्तु याद राखवानी छे के ट्रीपोड ना लेग ने रिते एक जेस करवाना छे के जेथी गरीने आपड़े जेते डंपी लेवल मा थी आपनी आखनी उचाई आवे अटले आपड़े रीडिंग छे बराबर लई सकीए त्यार बाद ट्राइपोड ना लेग्स छे एने अंदर के बार फेरवी औने जे लेवलिंग छे एप्रोक्सिमेटली लेवलिंग छे इंस्ट्रूमेट नू करवा मा आवे छे तो सेटिंग अपनी अंदर अटली वस्तू करवा मा आवे छे के सव प्रथम तो जेते स्टेसान उपर ट्रीपोड ने गोठावा मा आवे छे त्यार बाद एना जे लेक्स येन बराबर खुली नाखवाम आवे जे अने ये ट्रिपोड छे एने जेते जग्या उपर बराबर फिक्स करी येने जे स्कुरू हो येने क्लेम करदेवाम आवे छे त्यार बाद जे लेवल हो येने ट्रिपोड उपर गोठवी बराबर अने आक नी उच्छे आवे तेरीदे गोठवा माँ आवे छे औने ट्रिपोड ना लेकस ने फेर वी अने एनू एप्रोक्सिमेटली लेवलिंग छेहे करवा माँ आवे छे त्यार बाद आपड़े बाद करिये leveling नी तो leveling केने क्या वाम आवे तो के after having leveled instrument approximately accurate leveling is done with the help of foot screw approximately leveling छे आपड़े setting अपनी अंदर करी नहीं खुँ त्यार बाद एनू एकडम accurately लेवलिंग करवा माटे आपड़े आपड़ा level ना foot screw छे एनो उपयोग करिये छिए the purpose of leveling is to make the vertical axis truly vertical leveling अप करवानो purpose सुँँ छे तो के vertical axis ने truly vertical करवा माटे अब leveling छे ए बेरीते थाई शके घणा instrument होई नी अंदर 3 foot screw होई घणा नी अंदर 4 foot screw होई तो आपड़े सव प्रत्थम जोई ए 3 foot screw वाड़े इंस्ट्रूमेंट होई एनी अंदर leveling छे ए कई रीते करवा माँ आवे तो तम्हे फिगर नी अंदर जोता आजे फिगर छे 3 foot screw माटे नी फिगर छे नी अंदर 1, 2 अने 3 foot screw छे ए प्रोवाइड करेला छे foot screw छे एटले एनू कोई confusion करवानी ज़रूर ना थी आपड़े आगर फिगर नी अंदर जोहे लोजे तो आजे तम्हें जोहो छो आजे आपड़े डंपी लेवल छे आजे 3 foot screw नू बने लुए इंस्ट्रूमेंट थवा 4 foot screw नू बने लुए तो आजे foot screw छे एनी मदद थी आपड़े लेवलिंग कारियो छे एक करी शकी एडले के वर्टिकल अक्सिस छे एने आपड़े टूली वर्टिकल करी शकी तो सव प्रत्थम आपड़े 3 foot screw एडले के 3 foot screw वो एक बी अने 3 A B अने C तो इना माटे लेवलिंग कारियो कई दिते थाए इना विशे वाद करिये तो सव प्रत्थम स्टेप lose the claim, bring the position of the plate level roughly parallel to the line joining any two of the leveling screw by turning the instrument as shown in figure सव प्रत्थम तो आपड़े claim छे screw एने बराबर खोली नागशू तियार बाद आपड़े जे plate level अडले के जे bubble tube जोड़ेली होई ब्राबर एने आपड़े कोईपण 2 foot screw ने जोड़ती line ने सम्मांतर छे गोठावसू ब्राबर तो आरीते तमें पेला तो कोईपण 2 foot screw हो एने सम्मांतर आपड़े लेवल ट्यूब छे एने आपड़े गोठावसू तियार बाद बिजू स्टेप नी वाद करिये के ब्रिंग दी बबल इंद सेंटर बाई टर्निंग बोधी स्कुरू इन ओपोजिट डैरेक्शन एतले के हवे चे बबल ट्यूब नूँ बबल छे एने आपड़े केंदर मां लावसू और जे बन्ने foot screw छे एने ओपोजिट डैरेक्शन यंदर आपड़े रोटेसन करावस के ब्रिंग आपड़े के ऐंधर ट्यूब रोटेब दिंग दी टेली स्कुरू एस एस स्कुरू ह acid आपड़ेक्शन फे संतले कि रैररेकोर मां लावसू हवे आपड़े टेलिस्कोप छे आने 90 डिगरी रिते फेर हो शुँ के जे बबल ट्यूब छे बराबर ए त्रीजो जे फूर्ट स्कुरू छे ए ना उपर आवी जाई आ रिते पेला रिते हतु वह टेलिस्कोप ना आपड़े 90 डिग्री फेरवी औन जे बबल ट्यूप छे त्रिजा फूर्ट स्कुरू नी उपर आवी जाई ते रिते आपड़े गोठ होशु त्यार बल रोटेट थी थर्ड फूर्ट स्कुरू अन तिल्द प्लेट बबल इस सेंट्रल हवे आजे त्रिजो फूर्ट स्कुरू छे लेके ए ने बीनी सापेक्स मा आपड़े करी नेखू सेंट्रिंग और सोरी लेवलिंग हवे आजे त्रिजो फूर्ट स्कुरू छे सी एनने आपड़े रिते फेरवसु के जेथी करी ने आजे बबल ट्यूब नूँ बबल छे क बन्ने बंने फोर्स्क्रू ने फेरवी औने ब्बल्स चे केंदर मा लाुसू बनने पोजिशन माठे बुबल्स चेक फोलो करवामा आवे np. लोर्स चे कर आ रिते जहां सुधी बनने बॉबल टीब न बनने पोजिशन माटे बॉबल टीब न बॉबल के अंदर अमनो आवे तिया सुधी आस्टेप छे फोलो करवामा आवे तो आवाथ थे कई रिते लेवल छे नियंदर एनू लेवलिंग छे करवामा आवे इन आवी से बराबर जो अवे four foot screw आपेला होई वेन धेर आरे four foot screw the telescope is kept on diagonals alternatively and the bubble is centered जारे आरे ते चार foot screw आपेला होई A, B, C and A, D तो यहाँ प्रकारना इंस्ट्रूमेंट नी अंदर leveling करवा माटे आपड़े जेते telescope छेन आपड़े diagonally छे ए राखिये ब्राबर bubble tube छे एने कोई पण 2 foot screw छे एने जोडती लाइन ने सम्वानतर गोठवीये अने पच्छी एजे 2 foot screw ने सम्वानतर होई bubble tube एज 2 foot screw ने फेरवी औने bubble tube में ब्रूमें ब्रूमें ये किंद्रमा लाविये त्यार बात फरी पच्छी जे बाकी ना पण 2 foot screw छे एने सम्वानतर bubble tube ने राखी औने आपड़े 2 foot screw ने फेरवी औने bubble tube ने ब्रूमें ब्रूमें किंद्रमा लाविये तो जेरे 4 foot screw होई तीने अंदर आ रिते छे लेवलिंग का यह करी शकी है पाथाई टेमपरी एक्जिस्मेंट ने अंदर बीजा स्टेप ने अटले के लेवलिंग नी आपड़े आगड़ बात करिये फोकसिंग नी तो फोकसिंग केने के वाम आवे बेला तो फोकसिंग नी ज़रूर सुका में पड़े तो के टिलिसकोप नी अंदर clear image मेड़ा आमाटे आपड़े फोकसिंग श्कुरु नी मद्यू ती फोकसिंग चे करता होई पन फोकसिंग छे एक तुर्टी छे निवारव माट एक जे छे एने माट आपड़े करिये छे एरर माट एक परलक्स परलक्स दूर करवा माट आपड़े फोकसिंग करिये छे तो परलक्स केने केवा मावे एना विशेवाद करिये तो के परलक्स is a condition arising when the image formed by the objective is not in the plane of the crosshair परलक्स नी परिश्थिती क्या रे उदभावे उजराती मागे तो द्रस्टी भेद द्रस्टी भेद क्या रे थाई तो के जहारे objective द्वारा जे image छे ए बने छे बराबर ए चे क्रोस हेर वो एना बराबर प्लेन नी अंदर न होई त्यारे आपड़े छे परलक्स अटलेके द्रस्टी भेद उदभावे छे बराबर अर्लनेस परलक्स is eliminated, accurate sighting is impossible, परलक्स can be eliminated by two step परलक्स छे ये दूर करवा माटे आपड़े बेस स्टेप फोलो करिये छिये, बराबर कईया कईया बेस स्टेप तो के focusing the eye piece अने focusing the objective, focusing the eye piece अने focusing the objective, आबे जे step छे ने आपड़े फोलो करिये छिये, सवप्रतम वाद करी आपड़े focusing the eye piece नी, तो focus the eye piece for the distinct vision of the crosshair point the telescope toward the sky or held a seat of white paper in front of the objective and move eye piece in or out till the crosshair are seen sharp and stick eye piece नूँ focusing करवा माटे, बराबर, सुका में पला तो करवा मावे छे, तो के crosshair छे एने clear जोवा माटे eye piece नूँ focusing करवा मावे छे, अडले के, बीमपट ना आडातार ने स्पोस्ट जोवा माटे आपड़े eye piece नूँ focusing छे, ये करिये छे, कई रीते करवा मावे, तो के कातो telescope छे एने, आकास तरख पेला तो ताको, अथो आतो, telescope नी आगड कोईक white seat paper छे एने राखी दियो, त्यार बाद, जे eye piece नूँ, छे एने आपड़े अंदर के बार moment करावसू, ब्राबर, जे थी करिने, आपड़े, जे crosshair छे, एने एकदम sharp छे, ए जोई सक्किये, ब्राबर, तो आवाद थाई, फोकसिंग धी eye piece, त्यार बाद, फोकसिंग धी telescope, एनी अंदर सुन करवा मावे, तो के, जे टेलिसकोप objective वड़े, जे image form थाई छे, एने clear जोई माटे आपड़े, objective नूँ, फोकसिंग करिये छिए, तो telescope is now direct towards the staff, and the focusing screw is turned till the image appear clean and sharp, हवे आपड़े टेलिसकोप छे, एने कोईपन स्टाफ उपर छे, बाइसेक कर सु, अन्ने त्यार बाद, फोकसिंग स्कुरू छे, एनी मदत थी, आपड़े एने, फोकसिंग स्कुरू ने फेरवी, औने, जे staff छे, एनी आपड़े, clear, औने एकदम sharp image छे, मेड़ोशू, ब्राब, the image so formed is in the plane of crosshair, हवे जे आपड़े श्टाफ नी जे image मड़ से, आपड़ा, बीमपट ना जे आड़ा तार छे, एनू जे plane हसे, एने अदर आपड़े जोवा मड़ से, आपड़े, objective नू जो आपड़े focusing करिये, तो जे image छे, एड़ले के staff ने, कोई पन object, एने आपड़े clear छे, जो ही सक्किये, तो आरी ते Fairlux दूर करवा माट्टे, आपड़े, IPs औन objective नू उप्यक करिये, जे ने आपड़े कईये छी ए, focusing ना पियान, Thank you!